हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका अपने ही चैनल अगरी फार्मिंग में मैं आज फिर से आपके सामने एक नए वीडियो के साथ प्रस्तो थूई हूँ तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और हमारे इस चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूलें जिससे आपको नए वीडियो को नोटिफिकेशन तुरंद मिल जाएगा दोस्तो आज हम इस वीडियो में आपको एक ऐसे हर्मिसाइट के बारे में बताने जारी हूँ जिससे आप अपने खेतों में लगे सब्जी के बीच उगे खर्पतवार पर नियंतन पा सकते हैं इस बारिस के मौसम में खेतों में निकाई या हैंड़ बीडिंग करना दिक्कत की बात है जिससे खर्पतवार या अंचाहे घास फसलों के बीच ही रह जाते हैं जो फसलों के पैदवार पर असर करते हैं और हमारी फसलों की उपच उमीद से कम हो जाती है और हमें नुकसान का भी सामना करना पड़ता है इस हर्बिसाइड का नाम प्रोपागियूज़ फॉप 10% EC है और यह एक सिस्टमिक हर्बिसाइड है यह एक खर्पतवार नासक दवाई है जो आप अपने खेतों में लगे सबजी जैसे करेला, मिर्च, लौकी, भिंडी, जिंगा इत्यादी के साथ उगे खर्पतवार पर नियंतरन पाने के लिए कर सकते हैं आप प्रोपाक्यूज़ फॉप 10% EC का उपयोग तब करें जब खर्पतवार 2-4 पती की अवस्था में हो इस समय खर्पतवार नासक का उपयोग करने से दवाई उन पर जल्दी असर करती है और हमें खर्पतवार से निजात पाने में असानी होती है इसका इस्तमाल हम 1500 से 200 ml प्रति एकड करते हैं यह मार्केट में अलग-अलग brand name से मिलता है जैसे इंडो फिल, डेकल, सोसाइटी, इत्यादी यह आपको मार्केट में अलग-अलग price range पर उपलब्ध है जैसे 100 ml आपको 200 से 220 रुपए तक की मिल जाएगी 200 ml आपको 450 से 470 रुपए तक की मिल जाएगी 500 ml आपको 850 से 950 रुपए तक की मिल जाएगी और एक लिटर आपको 1550 से 1650 रुपए तक की मिल जाएगी और बागी की details आपको नीचे दिएगे description box में दी गई है या अधिक जानकारी के लिए आप नीचे दिएगे number पर संपर्क करें दोस्तो इस वीडियो में आज यहीं तक हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ तब तक आप अपने फसलों को खरपतवार से बचाएं और हमें comment section में comment करके जरूर बताएं सुक्रिया